प्रोग्राम अज़दा मुद्धा दे विच मैं तोड़ी होस्ट आश्मिता सारे नोगे प्रोग्राम दे विच एक वारी फिर निगा स्वागत कर देयां सारी टीम पहुंची हुई है वाशिंग्टिन डी सी दे एरिया दे विच जदो असी अमेरिका दी राजधानी दी गाल कर देयां एथो शुरू हुंदी है किते ना किते अमेरिका दी राजधानी दुनिया दी सियासत उते भी वड़ा इंपक्ट लाके आन दी है इस impact उते इस influence उते अज दी डेट दे विच वड़े सवाल उठ रहे है United States दी दुनिया दे विच की जगा है की केस तरह United States दी जो strength सीगी जो global position, global standing सीगी ओरे उते पिशले कुछ साला दी administration दी politics दा की impact हो रहे है अकसर United States दे विच हर जैन्वरी तुसी वेख दे ओ, जो भी sitting president होनदा है उना दे वलनो एक state of the union address दिती जान दी है के साड़ा मुल्क, साड़ी union दी की सेथ हैगी के इस direction दे विच असी जा रहे हैं, की खामिया है गी हैं, ते किते असी progress किता है एस state of the union, तुसी कहलो, जो परचार होनदा है, of course president वलनो होनदा है बड़ अकसर हो कहन दे के मेरी cabinet दे विच एह किता गया मेरी administration दे का रही है, मेरी party दे का रही है बड़ आज जैसी ओसी state of the union दी गाल करन जा रहे हैं एक local perspective तो जदो असी गाल कर दे है, politics दी, of course, अकसर कहा जानदा है all politics is local because United States दे विच, तुहादी day-to-day life उते जादा impact तुहादी local politicians, elected officials, local policies कर दी है so local level ते, जदो पुच्छी आ जानदा है, community नू what is the state of the union? एस सवाल दे जवाब दे लिच, अज असी पहुंचे हैं Washington DC, ते सादे guest, सदे नाल जुडे हन एक बारी फिर मिनू बहुत खुशी हो रही है इस प्रोग्रम दे महमाना नू तौदे नाल मिलान दे ले तुसी उना दे नाल काफी वाकिव already हो but मिरे नाल जुड के इनादा अज प्रोग्रम देवे स्वागत करो सब तो पहले, जस्दीब सिंग, जैसी जी, साजेद तरार जी तो नू प्रोग्रम देवे स्वागत, सथ स्रियकाल सथ स्रियकाल So good to have you both जस्दीब जी, सिक्स अव अमेरिका, साजेदी पाकिसानी जव अमेरिका and असी पहुंचे हैं Center for Social Change जो के तुहाड़ी एक community देविच सुधार लेके आन लेए उना लेए, जो सब तो लोड मंद, सब तो वुनरबल साड़े विच हैगे उना नो तुसी help कर देओ, community देविच, society देविच दखल फिर कर देओ You give them resources, ओदे ले असी तुहाड़े सारे तनवादीयां जैसी जी, जदो असी state of the union दी गाल कर देओ, उद दान ता इह सवाल, सब तो अच्छे ओदे नो पुच्छे आ जानदा है बट लोकल लेवल ते, अगर असी देढ़ देविच गाल करीए, United States दी सेथ अते global standing दी की तुहाणू लगदा है, की साड़ी state of the union हैगी आज दी तरीक विच जदी state of the union है अमेरिका दी, it's very very concerning बहुत मुश्किल हलाद चो मेरे सामनल कंट्री निकल रहा है जैसी उद उच्छे लेवल दी गाल करीए, या लोवर लेवल दी गाल करीए, इस सारा effect करदा है हार एक बंदे नो, हार एक community नो, पूरी अमेरिका दी population नो effect करदा है अज जे वेखीत inflation is out of control जड़ा कार खरीदने, वो एक सुपना जड़ा सी काम, American dream to buy a house is getting out of reach हार चीज विच इन्फलेशन दा तो नो पताई ये किये On top of that, we have issues with crime America which crime is out of control, जड़ी policies चल्दी आई याने कि defund the police, जड़ी black lives matter movement चली सी उदे जड़ी negative impact आयने, जड़ी आया कि police बिल्कुली demoralize हो चुकी है and they are not able to perform their job और crime has taken new heights, तुसी New York वेख लो, Chicago वेख लो, Baltimore वेख लो, San Francisco वेख लो जड़ी शहर डिड़ा है तुम बच्चिया नहीं है और ये ते domestic level ते issues चल रहे ने पर जड़ी इंटरनेशनल लेवल ते देखो तो America the standing is विले बहुत थरले आयूई है जड़ी दूजे nations ने, they have all aligned together against America, they are trying to, they are seeing America as a very weak nation because of a weak leader आज ब्रिक्स नेशन, आज रश्या, आज विच इंडिया भी है और साओधिया भी है, they all अगन अपनी जड़ी ट्रेड है वो अपनी करंसी विच कर रहे ने, they want to start another currency in competition with the dollar और जड़ी alliances बन चुके ने, America देख लाफ नॉर्थ कुरिया जड़ाए, ओ, American वक्हा दिखा रहा है Taiwan, China is ready for Taiwan जो रश्या भी जो पूतन ने, Ukraine नल कीता है this all happened because I think of a weak status of United States मेरे ख्यानल, जिस तरह अफगानिस्तान तो सड़ी exit होई सी रादे अंधेरे विच जिमितार सभी हमेशा कहने ने, रादे अंधेरे विच असी उत्हों नसे सी ओदा पूरे वर्ड ने विख्या की super power के में humiliate होके निकली है yes we had to leave Afghanistan but there was a way to leave but the way we left the world saw that this is a very leaderless nation and the world is reacting to that, जिसना साथे पाक जड़े हुंदे the president, the way he fumbles, the way he falls, the way he cannot speak a complete sentence, the world sees that this is a leaderless nation with open borders, there's no immigration policy, there's a I've not seen a nation other than this country that has no borders so if you look at the whole picture, the situation, the future is not that good right now unless there is some change साजय जी खास करके ज़िए सि conservative जो movement हैगी आप्रेशनल conservatism जस तरह United States ते विच गिन्ने decades तो अवल्व हुंदी आरी है आज देडे जुनाइटे दे विच उनाइटे आप्रेश्टेथे विच उस सबस्ट पहले तोड़े सारे वेखनाराइन सस्रीकाल कवांगा बड़ी निगी जी सास्रीकाल उस सबस्ट पहले इन्व अपने आपना रिलेट करांगा कि मैं आज तो 35 साल पहले I came as a law student और मेरी रीजन सी ये थे instead of going to England because most of the lawyers from Pakistan या साढ़े इंडिया जो पड़न जान दे सान England ते मैं conservative country समझ काया सा America नू और अजे भी हर conservatism is not dead yet, it's not over, it has gone weaker और मैं समझ ना के ये थे अजे भी it's much better than the Europe लेकिन it has gone weaker because country is divided on different जगा तो races ते तोड़े बजा तो division तोड़े political ideas दी बजा तो division far left and far right is the problem और उस division नू कट करन दी कोशिश नहीं कीती जा रही मैं अगरी करांगा जसदीब सिंह साब के वेखो leadership जड़ी एस्टम White House is not providing leadership मैं माजी देवेचे वेहदा रहां कि वेफोर सिर्ण परेशन में तोड़े जासी जाड़े परना जाड़े जाड़े के दिस थर्द तरम अव बराक उबामा क्योंके प्रेजिएंट साहब he's too old cannot make the decisions and things and look at the foreign policy our allies they are running away like flies और एही वज़ा है कि मुलक नू लीडर्शिप नहीं प्रवाइड कर सेके मुलक नू उनाइट करने दी सलाहियत नहीं रखते ते हलाके चाहिए आते है इसी कि he should lead America instead of leading democratic party और इसे वर लेकिन conservatism is still strong तो सी वेख्या होना है एक वेव ता सोचा है जाना सी पिछले मिड टरम देवेच के रैड वेव आएगी वेव ते नहीं आई लेकिन एके still they guard the house it means that the people still believe in conservative values जी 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 तोड़िनाल असी साजे जी सानू इथे United States दे विच political thought दे कि कुछ हालात पनप रहे है उना दे वारे सी विचार का रहे है खास करके जदों सी आन वाले 2024 दे presidential election दी गाल कर दे है एहे race हुन momentum गेन का रही है जो ता इस race नू closely watch कर दे है politics दे विच इथे नजर रहे इंटरस रहे है उना नू पता है एह race था पिछले साल दी शुरू हुई हुई है President, former President Trump kicked off this race earlier and with more aggression than most people expected पर अज दी दे विच Republican side दे there are double digits candidates दास तो बद दे चंजन ने आप दी candidate C declare किती हुई हुई हुँच कहियां दे चंसे वर दे लेवल थे इस विले कालकुलेट किते जा रहे है कहिया नू कोई जादा seriously नी वेख रहे है So let's talk about some of the जो छोटे candidates इस विले अगे आ रहे है जैसी जी पहले भी गालका रहे है दो South Asian names निकी हेली विवेक रामस्वामी ने रिसेंटली अपने आपनो डिस्क्राइब किता है ओदे अपने वर्ट हन आए एम एवाइट नेशनलिस्ट इन अब्राउन परसंस बारी तो उन्ने ओहो ट्रैक अपना चुन्या हो एक्स्ट्रीम निकी हेली अपने अपनो सेंटर वल लाके जा रही है तोहाटे ख्याल जैसी जी एहे जो कैंड़ेटेट्स हान साओथ एजिन कमिलिटी दी वोट खिच सगदे है की एजनरल वोट या इवन रिपब्लिकिन नमिनेशन खिच सगदे है की एक चांसे जोना नुक तुसी दिन दे हो दोनो दे एज़े साथे साओथ एजन कैंड़ेट्स ने दोना हाथी आपजी सब्स्ट्रीज पधाद अचे he is worth more than $600 million and I have listened to his policies and they are right in line with President Trump and there are other candidates, Tim Scott has announced but the problem is that the Democrat Party if a minority candidate goes to Republican Party they don't consider him oh now there isn't this minority he is Republican whitewash है ते वो पुरा दी उना दी टीडी मिशिनरी है ओ इना दे पिछे लागे जान दीए किना नू किसे तरीके ना सी डिस्क्राइट करिये और वही हो रहा है देमोक्राइटिक पार्टी देवलो और मैं सामगी दा पर इस्टिल आ वरी हल्थी situation for Republican Party के इनने सारे candidates अगे आएने एवन तो President Trump is taking a lead I think it's a very good scenario के South Asian candidates इनने Republican Party चो अगे आएने and hopefully maybe you know I personally think that couple of these candidates अगे आएने अपने अपनो Vice President ती positionally in a so now let's talk about some of the Joe competition jananumania jan that right cast card everyone's talking about governor Ron DeSantis of Florida right so my viewers maybe that's not chaniya governor Ron DeSantis the entry is race day which Twitter dahi hui of course os twitter announcement day which which technical issues BCG but it was an interesting way to announce your presidential campaign non-traditional Jesse G to see at this Saja G met on the donna the right is oh take Lana Chavanghi situation the Ron DeSantis is really just a nap nap new a national level they have my pair jaman the koshis karay a hoji Twitter the appearances yeah Joe coach immigrants new lackey you know one are the actions raha and sending them buses the which karke north you know New York Washington DC Martha's Vineyard etc a hoji cheeza Ron DeSantis new national love they are even his feud with Disney right to Florida jori a hoji actions national level the key Ron DeSantis new help karan ge hurt karan ge a new michrants excuse me illegal immigrants他們 page पक्राइब टोडियों किसे रचिते-चेए स्पस्थ एक्राइब उड्री न्हीं है चाहिँने साफरे वे थी सुटाइब तो दुजज़ दिजनी देखो, you know, some of the laws that are being made in this nation are going to extreme, you know, very extreme. Personally, and I think as a society, we are for everybody's rights and everybody's, you know, upliftment, whether you are black, white, brown, yellow, LGBT, trans, whatever. You know, we want everybody to have equal rights. But when, when a society which you don't know anything, panic, extreme which goes on. When you give a child's two-year-old, or elementary school which you give a gender change permission, parents don't involve you, I think that was an extreme step. And Florida took the right decision, that if you don't get an adult, or whatever that the person's right, but not the teachers in a school who, or his, you know, other activists who can take away your child and do whatever they want. So I think one of the things which, and Disney was promoting that kind of culture. So, and Disney came against these laws that were passed by the Florida, and I think, personally thinking, Ron DeSantis should have resolved this dispute by now because at the end of the day, Disney is an American icon company, and people, all Disney youth is associated with Disney, I think Ron DeSantis did initial steps, and they were right. But being a governor, he should have taken a higher road and had this crisis resolved by now. How does Ron DeSantis hold up against former President Trump? Most of these candidates, those have come up. They may be looking for the slot as a Vice President. Because so far, according to the polls, Donald Trump is still a heavy hitter. I mean, he is popular. His base is intact. And other candidates, the difference in between Donald Trump, Donald Trump's four years of development, what he has done to America. is very popular, no question about it. He has a track record at the same time. He has done many good things for Florida, no question. He was a Navy SEAL, a good family man, good training, very popular. And he has a future in Republican Party, no question. But now there are two things, Mike Pence gave very rough jabs, and that's the last time, Chris Christie gave very rough jabs against Donald Trump. but it's too early, first of all. I think, if you think about it, Donald Trump is still leading in many polls. But the polls, because it's a political exercise, he doesn't know what will happen, it's too early. It's too early, it's too early, but no doubt, when there's a new candidate announcement, the whole building is open, के आज दी डेड़ दे विच इस अलेक्शन दी सब तो जादा कमेंड के दे कोल हैगी सो जिसना साजी जी ने किया फॉर्मर वाइस प्रेज़ेंट माइक पेंस भी रेस एंटर कर चुके हैं देन ऐलायंसे, अलीजंसे, दोस्तियां, रिष्टदारियां, सब कुछ पिछे राजन दी है एदा तुसी एग्जामपल इस हफ़ते वेख सक देओ किस तरह former vice president Mike Pence जो के previously president Trump दे running मेट सी गे ओ हुन आप दी candidacy, individual presidential candidacy खुद अनौन्स कर चुके हन vice president Mike Pence नू कुई इन ने डे लेवल ते एक serious contender दे तौर दे generally नहीं विख्या जा रहे but उना दी entry इस race देवे चिस सानू Republican party दे विच किनने वखरे वखरे factions हन उना दे वारे थोड़ा जा अन्दाजा दिन दी है of course इस चीज इस topic ने discuss करने वाशिंग्टन दी सी पहुंचे है साधी community दे विच जदो असी वेख दे हैं कौन ए हो जे इंडिविजुल्स हन सिक community दे विच जो के American politics दे विच वड़े लेवल ते आप दी जगा बना चुके हन अते अगली पीडी ले होर जगा वड़ी का रहे हन उना दे विच तवाडी गिंती आंदी है Jesse Ji, साधी जी तुसी नाल दे नाल एथे American politics दे विच किनने एक्टिव हो लगातार तुसी पामें गवर्णर होएं पामें former President Trump होन इना दे नाल तुसी राप्ता काइम राख दे हो to have a place for six in America बट जदू असी Republican Party दे विच divisions दी गाल कर दे हैं उन factions दी गाल कर दे हैं उन अगे आरे हैं before we even talk about Mike Pence running इस हफ्टे जो Congress दे विच हो रहें उन्नु वेखलो look at Kevin McCarthy Speakership जितन ले किनी वारी वोट रखनी पई अज भी ओहो Faction जो एक छोटा हिस्सा Freedom Caucus दा Speaker McCarthy नू एक किसम दे हिसाब दना चंट्रोल कर रहें Congress is not working today साधी यान United States दी Congress अज दे डेट अज एक्टिव ने हैंगी Because of this Faction. Republican Party दे विच एहे Factions जैसी तोडना शुरू कर देयां तो हनू की लगदा वड़ा कारन हैंगा इन Factions दा and की इना दा कोई सुझाव आन आले दिना दे विच हफ्टे आं दे विच इस इस इक्स्पक्ट कर दे How do we see the Republican Party fighting the Democrats दो आप स्विच इस इस तना लड़ रहे है ए डिमोक्राटिक Republican Party दी इस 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 इर करेक्रिस्टिक If you look at it Republican Party दी ओ पेड़चाल पार्टी नहीं के एक जिने कैता सारी पिछे लाग गे Nancy Pelosi नी जो कैता ओ हर्ड मेंटालिटी जिड़र मेंटालिटी भी सारे कथी हो जाए Republicans विच ए शुरू तो रहा है 2016 दी Elections वे खिलो 16 candidates were there against President Trump होन भी इनने सारे आगे ने Democrat side ते सिरफ एकी आयने हाली तक Kennedy Aarif की जुनियर So this is the beauty of Republican Party I would say पूरा इनने असली Democratic process ज़जो Speaker दी वी प्रॉपर वेटिंग करके दूजे दी गल मनवा के ते फिर उस्पीकर बने सी और यह जड़े मुद्धे उन्दे ने डेट सीलिंग दा मुद्धा जड़ा है जड़ा मकार्थी ने बाइडन देनाल समझोता कर ले है जड़े कई I mean it's a very serious issue country दा ट्रिलियंस ऑफ डॉलर दा डेट हो गया जड़ो मैस मुल्क चाहा थी चाली साल पहले उस फिर ऐसी ट्रिलियन हिट करने लगे सी ते मैंनो याद ताइम स्कूर ते क्लॉक लगी वीसी जड़ा ताहनु डेट दस दी सी और अज एक ट्रिलियन तो वाद के थे और अल्मस्ट चाली ट्रिलियन दे कोल पहुंचिया है और इस इस तरहीं पैसे वेस्ट कर दे रही है और रिपब्लिकन्स हिस्टॉरिकली मोर रिस्पॉंसिबल ने और चांद देने के कोई भी डील होन तो पहला कंट्री दा इंट्रेस्ट आए और मैं समय दा हाली भी जल्दबाजी थी इसे विच वी शूद टेक वेटिंग और यह इनू एना कही है कि यह जल्दबाजी रेल की यह जल्दबाज अशय जी जी यह थी रेपलिकन पर्टी वेक देया है। अहो ज्याँ प्रॉस नू लैकिए। how do you see them coming together behind one candidate? 2016 देविश तसी के ए, सताना total candidates जी, including President Trump. अजदी देद देविश, 10 candidates already announced हो चुके हैं. ते आन वाले महीन्या देविश, we expect many more. How do you see the Republican Party coming together? के सामने कॉम दे रखने के जिस तरह अगले दिन खासकर क्रिस कृस्टी साब ने एलिगेशन लाई जैरेड कुशनर ते माइक पैन साब ने कहता है कि इस दिए सब्सक्राइब इस फर चेज गाले की ती सिरफ 11 पर संट मेरें दिन आगा चाहना के शाप चाहते लिए इस एकछेज और ने करना चाहाएब यह कृस्ट्छाइब देमॉकरेसी इस नि वाजाय मैं इस सिरफ 11 परसंट अमेरिकांस यह थे चेज बार च्रॉम्प साब मैं कैसे के I will drain the swamp so so far if you personally ask me it is not working it is not representing the entire nation so that that is I think we need reform or maybe this is maybe this is part of the reform and I understand that a process should take place if we come into the power how can we fix America and America need a repair badly our allies are leaving us especially after the fall of Kabul de-dollarization is going on our foreign policy almost doesn't exist we are not protecting our Monroe doctrine Brazil Argentina and Mexico they are moving towards different direction so I think we need a strong president with the labor leadership abilities who can lead all America towards the right direction being the sole superpower on the planet if we want to enjoy that status there are a lot of perks and comes with it there are a lot of responsibilities come with it and right now the world is leaderless and America is losing their charm America is losing their foreign policy Saudi Arabia UAE all of them they are leaving so I think we need a stronger president who can answer all of these questions so I think this Republican Party is going through a healthy dialogue going through a positive process matter of fact and we need it and nation needed it badly yeah and the case tonight he dialogue whore agge ja ke refine hundai fine tune hundai it as a no time the suga but our judge the program the which I see to had a lake a call to action present karangit politics the girl sade sare and the which uh ik second nature ban chuki in fact keha janda panjabiya de raga de wich politics haiga but politics di khas karke baar le mulka de wich america de wich jasi beth hai Washington DC to a program page karhen siraf gal karni enough nahi hagi gal karan to baad samjhan to baad action land di load hagi so sa denal jasteep singh jessi ji sajit tarar ji to see the politics de wich kinivote level te involvement rakh deo um saadi community no before we get to the action part agarasi soch denal shuru karhiye ajdi de wich soch te whi ek ldaai ladi ja rhiya amerika de wich kis tarah di soch honi chahi dhye khas karke jo soch loka nu extreme ek paase ya dujje paase laye ke jan diye jessi ji agarasi es jo battle rachi jari extreme paamey right wing hove ya extreme liberal agenda hove asi ek immigrant community hon de naate apne aapneu kis tarah define kar sakde saadi ki jaga honi chahi dhye es political spectrum de wich ahm ashmi taa extreme kishe bhi cheeze da acha nahi honta paamey tu si right wich conservative extreme chale jau ya liberal extreme wich chale jau centered approach amesha meray saamna thik randhi hai aur main samayi daan ke oh jadho ai toho 30 saal pehlaan 40 saal pehlaan jira banda center wich asi honde si to it was very well respected aaj kal dhi society bade divisive ho ghi tu si jes center wich wich wii hotte tano center chini random te ya te tu si es extreme pe jau ya os extreme pe jau aur cancel culture a gaya hai woke culture a gaya hai ke je tu si align nii ho re ek extreme naal te dujje tano cancel kar dhengi ahm mein aapnei immigrant south asian pinjabi se community no hi kama gaga ke tu si jadho bhi tu si e nhi kaya na ke bhi aasi demokrats nuhi support karna hai ya republicans nuhi support karna hai tu si candidate base te aapnei souch rakhou ur toada dil ki ki kyan da hai sikhi nahi sanu sikha hai usi sari anna equal karna hai paameyo gay hai lesbian hai black hai usi sari anna respect kar dhe ya par tu si apnei bacheya nuhu kithe bach deo future wich tu si kithe stand kar dheo twa dhi values ki ne or ki tu si chao gai ki twa dhi bacheya nuhu ek school dhi teacher ya koji activist aake padkai aur unha nuhu koji ho raste chpaa dhe jithe tu si naihi chan deo tu si ho chan deo please jirur support karo par je naihi chan deo tu si phir ur ushi saabunal apnei saamaj varth ke jo toda da dil kanta hai ushi saabunal candidate pak kaaro aur mai sama nhấtha ke ek jinnu kande pade这al ke ek ne gi replacement eat ne gi apne r traject republican to republican dwonha grao use your inner values your inner thoughts ki tu si ki chan deo ur ur osa mndna bakeeper posterior aapna future किस तरह अपने आपनों इत्हे दे ओस स्पेक्ट्रम दे विच यह अपनी जगा बना सकते हैं यह सडीक जगा सी लब सकते हैं के इना देनाल सी जादा सिमिलारिटीज रख दें कंसर्विटिव्स लिबरल्स यह यह संटर अगर मेरे तो तुसे पुछो जगाते आरडी लोकी बना रहे ने साड़े निकी हेली रंदावा साब मैंड़ बना रहे ने साड़े विवक ने स्वामर हमी ओ जगा बना रहे ने मैं एक टेड़ा मेरा एक अजय को जोड़े ने साथ कर साथे स्कूलां देविच एकैडमी यह जिए ने मुसलसल साथे बचे नो दासरें के अमेरिका इस नाट बूड प्लेस तो बेसे नाट प्लेस उना तो बचा के रखना पने बचे नो असी आया थे असी वी केम हेर तो अ कमपैलिटिव मार्केट प्लेस असी मेनतकर के अगे वजर नाचाने या और ओधे वास्ते जरूरी है के यू एफ तो बीटी आफर कर दी तुसी ओधे नाट एंजॉए करो मैं सब दो पहले ते रिक्वेस्ट करना चाहंगा आपने वेखना रहें के तुसी अपने वोटर रिजिस्टेशन कराओ अपने कांगरसमें देना रिलेशनिशिप बनाओ अपने इशूज ते बारे चोना नूँ एमेला पे जो उनान तुसी खात लिखो इस सिस्टम दा प्रासस दा हिस्सा बनो इंटिग्रेशन ते तोज्वो देओ साडना इडिग अपना हिर्चें कर मैं ताड़ कांगर सो इस जाड़ा है करा संदा हैलों है आट हैहरिचे है आखर जारद फ enough time, dust, what you are learning out of the schools and what they are learning from the liberal teachers both are very very toxic they can be very toxic and they are doing it matter of fact I'm a father of four kids myself and my kids has been telling me back and forth that how they have been having a bombardment of a negative and toxic ideology in the schools and colleges so make sure that nobody is playing in with the minds of you and your kids and next generation so that is very important is political process the hissa bano positive hissa bande di koshish karo participate karo contribute karo and make sure your presence is felt i think jesse jiji sajid ji agar mein tuha di doh galna dhoharani ho viewers de benefit leh mein jrur ehi kawangi ik taan jithe wii tusi rendeo kisi share kisi state subede wich othay de candidates othay de issues no sabto pehle unha de nal jan kaar hou wo party baazi ta chaldi reheni hai but changa candidate agar tuha de leh sense bananda unha de nal judo and do jiggle of course participate karo bachya nu naal ral ke apne bazurga nu naal laike jau local level te jo kuch ho raya ode waare jan kaar hou wo ode wich shamil hou wo the first step is showing up agar saadde warge saadde warge lagde hai paami undastar de naal holm paami jis tarah saadha skin color hai agar asi vaddi ginti de wich kithi bhi maujood hundeya that is the first most important step aaj de program nu laike saadle saadha guest li koi bhi questions comments concerns juji juroo sanu likh saka de info at justbroadcasting.com ashmita at justbroadcasting.com once again jasteep singh jessie ji six of america sajib tarar ji pakistanis of america and hund ehi center for social change ahm eith hai asi kinne kinne programs kitte hoi and every time we talk sanu kuchh nawa sikhan nu mil da hai eith hai di conservative movement nu laike and overall united states si political direction nu laike in ahm sulje hoi khailat le is discussion ne ase todhi tanwa diyan hon saari anu tusi ajazat davo sat sriyakal hund ee